नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर निखिल, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपसे बात करेंगे sexual weakness की टॉप फाइव ऐसी होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में जिसका क्लिनिकल प्रैक्टिस में यूज किया गया है। इसके काफी अच्छे रिजल्ट्स है। यदि आपको sexual weakness की प्रॉब्लम्स है तो आप इस मेडिसिन का सेवन करके आपकी सेक्सुअल प्रॉब्लम्स को ठीक कर सकते हैं। दोस्तों, आजकल की लाइफ स्टाइल चेंज होने के कारण पेशेंटों में यह प्रॉब्लम सबसे ज्यादा हमें देखने को मिलती है। फिजिकल एक्सरसाइज ज्यादा नहीं होती है, मेंटल एक्सर्शन के कारण पेशेंट को यह प्रॉब्लम हो जाती है। धीरे धीरे करके वह मास्टरबेशन करने के कारण भी यह प्रॉब्लम हमें पेशेंटों में देखने को मिलती है। तो आज की इस वीडियो में मैं जो आपको टॉप फाइव ऐसी टॉप फाइव ऐसी होम्योपैथिक मेडिसिन की जानकारी देने जा रहा हूं जो काफी इफेक्टिव है। इस मेडिसिन का यूज आपको किस तरह से करना है, मेडिसिन का डोज और मेडिसिन का रिपीटेशन सबसे ज्यादा मायने रखता है। यदि आप किसी मेडिसिन का सेवन कर रहे हैं तो किस पोटेंसी में आपको करना है और कब तक रेगुलरली करना है और कब हमें इस मेडिसिन का रिपीटेशन करना चाहिए, यह जानकारी इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको देने वाला हूं। तो इस वीडियो को आप अंत तक देखें, मेडिसिन को डिटेल्स में और अच्छी तरह से समझें और किस लक्षण में हमें कौन सी मेडिसिन यूज करनी चाहिए यह भी प्रॉपर जानकारी आपको होना चाहिए, तभी आपको काफी इफेक्टिव और काफी अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। तो चलिए दोस्तों, देर ना करते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप हमारे चैनल पे नए हैं, यदि आप हमारे चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो रेड कलर की बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बेल आइकन की घंटी को जरूर प्रेस करें ताकि सभी लेटेस्ट मेडिसिन की अपडेट सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए दोस्तों, बात करेंगे sexual weakness के बारे में। दोस्तों, आपने देखा होगा यंग एज में काफी बच्चे होते हैं जो मास्टरबेशन के कारण उनके लिंग में शिथिलता आ जाती है, पेनिस में शिथिलता आ जाती है और उन्हें sexual weakness आ जाती है। आपने देखा होगा लाइफस्टाइल हमारी काफी चेंजेस हो चुकी है, पॉर्न वीडियो हम देखते रहते हैं, हाथों का उपयोग ज्यादा पेशेंट लोग करते रहते हैं और मेंटल एक्सर्शन के कारण उन्हें sexual weakness आने लगती है। तो आज की इस वीडियो में मैं जो आपको टॉप फाइव ऐसी होम्योपैथिक मेडिसिन बताने जा रहा हूं जो काफी इफेक्टिव है। आप dose सबसे ज्यादा अच्छी तरह से समझते चलिएगा और सिम्टम्स को अच्छी तरह से समझते चलिएगा। तो पहली मेडिसिन है दोस्तों एसिड फॉस। एसिड फॉस बहुत ही अच्छा काम करती है जब पेशेंट्स मेंटली वर्क बहुत ही ज्यादा करता है। मेंटल की वर्क करने के कारण उन्हें धीरे धीरे करके शारीरिक कमजोरी आने लगती है और वह अपने आप को बहुत ज्यादा कमजोर पाते हैं। जब भी वह परफॉर्मेंस करने जाते हैं तो बहुत ही जल्दी इजुकुलेट होता हो जाता है और कई बार आपने यह देखा होगा कि पेशेंट्स को इरेक्शन आना ही भी बंद हो जाते हैं। तो उसमें एसिड फॉस बहुत ही अच्छा काम करती है। जिन पेशेंटों को मेंटल एक्सर्शन होता है, मेंटल एंजाइटी पेशेंट को होती है, जिसके कारण पेशेंट को sexual weakness आने लगती है, उसके बाद फिजिकल वीकनेस आने लगती है, तो उसमें एसिड फॉस का यूज किया जाता है।
जब भी हम एसिड फॉस का यूज करते हैं तो हमें 200 पोटेंसी या 30 पोटेंसी में इस मेडिसिन का सेवन करना चाहिए। 200 पोटेंसी में दिन में एक बार इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। रेगुलर 25 डेज तक इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। 30 पोटेंसी में भी इस मेडिसिन का सेवन किया जाता है। दिन में दो बार इस मेडिसिन का सेवन किया जाता है। चार बूंद सुबह और चार बूंद शाम को डायरेक्ट टंग डोज इस मेडिसिन का लिया जाता है। मदर टिंचर फॉर्म में भी इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। यदि मदर टिंचर फॉर्म में इस मेडिसिन का हम यूज कर रहे हैं तो दो से तीन महीने तक कंटिन्यू इस मदर टिंचर का सेवन हम कर सकते हैं। मदर टिंचर का सेवन हमें एक कप गुनगुने पानी में पंद्रह बूंद सुबह, पंद्रह बूंद दोपहर में, पंद्रह बूंद रात में कंटिन्यू इस मेडिसिन का सेवन हमें करना है, तभी हमें काफी इफेक्टिव, काफी अच्छे रिजल्ट्स हमें देखने को मिलेंगे। जब हम इस मदर टिंचर का सेवन करते हैं तो अनदर कोई भी मदर टिंचर साथ में मिला के हम यूज नहीं कर सकते, इस बात का हमें विशेष ध्यान रखना है, अन्यथा रिजल्ट्स आपको बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलेंगे। नेक्स्ट और काफी इफेक्टिव मेडिसिन है जिसका नाम है दोस्तों एग्नस कास्टस। एग्नस कास्टस बहुत ही अच्छा काम करती है जिन पेशेंटों को भी पूरी तरह से इंपोर्टेंसी आ गई है, इरेक्शन प्रॉपर तरीके से नहीं आते हैं, स्पर्म प्रॉपर तरीके से नहीं बन पाते हैं, शिथिलता पेनिस में पूरी तरह से आ गई है, तो उसमें एग्नस कास्टस मेडिसिन का यूज किया जाता है। एग्नस कास्टस की यदि हम बात करें तो एग्नस कास्टस 30 में काफी अच्छे रिजल्ट्स हमें देखने को मिले हैं। एग्नस कास्टस आप 30 पोटेंसी में यूज करें, चार बूंद सुबह और चार बूंद शाम को टंग डोज आपको लेना है। रेगुलर कम से कम इस मेडिसिन का सेवन 35 से 40 दिन तक आप यूज कर सकते हैं। इसको मदर टिंचर फॉर्म में भी यूज किया जाता है। एक कप पानी में पंद्रह बूंद सुबह, पंद्रह बूंद दोपहर में, पंद्रह बूंद रात में गुनगुने पानी से दो महीने तक इस मेडिसिन का सेवन किया जाता है, जिससे पेशेंट की जो कंप्लेंट्स होती है वह पूरी तरह से ठीक हो जाती है। तीसरे नंबर पे मेडिसिन आती है दोस्तों कैलेडियम। शायद आपने नाम जाना ही होगा और नाम आपने सुना ही होगा। कैलेडियम बहुत ही अच्छा काम करती है। इसका विशेष लक्षण यह होता है कि पेशेंट्स को हैबिचुअल यानी कि पेशेंट्स के मन में एक ही विचार बार-बार चलते रहते हैं। पेशेंट मास्टरबेशन करने की क्रिया को बार-बार दोहराता रहता है। पेशेंट्स महिलाओं के बारे में बार-बार सोचा करता है। मॉर्निंग इरेक्शन आते हैं, सब जब रात में सोता है पेशेंट तो इरेक्शन प्रॉपर तरीके से आते हैं, नींद खुलती है, इरेक्शन चले जाते हैं। Is the hallmark keynote symptom of this caladium medicine. Patient को हल्का सा मीठा पसीना आता है और पेशेंट्स बहुत ही जल्दी थक जाता है, तो उसमें कैलेडियम मेडिसिन का यूज किया जाता है। यह इसके बेलमार्क कीनोट सिम्टम है। कैलेडियम आपको 200 पोटेंसी में सेवन करनी है। दिन में एक बार कैलेडियम का हम सेवन करेंगे, रेगुलर 25 डेज तक यूज करेंगे। इसके बाद मेडिसिन को हमें बंद कर देना है।
इसके बाद जो भी सिम्टम्स हमारे शरीर में मैच करते हैं उसके आधार पे हम मेडिसिन यूज करेंगे। कैलेडियम जब एक बार आपने मेडिसिन यूज करना स्टार्ट कर दिया तो रेगुलर यूज करेंगे, बीच में हमें गैप नहीं करना है, इस बात का हमें विशेष ध्यान रखना है। रेगुलर जब से हमने यूज किया तो रेगुलर यूज करेंगे। इसके बाद जो स्टॉप करेंगे तो एक या दो महीने तक स्टॉप रखना है। यदि इसकी आवश्यकता आपको पड़ती है तो फिर से आप सेवन कर सकते हैं। इस तरह से हमें कैलेडियम यूज करनी है। नेक्स्ट मेडिसिन आती है दोस्तों, आपने जाना ही होगा, जिसका नाम है दोस्तों damiana. Damiana impotence is the hallmark keynote symptom of this damiana. Damiana हमारे स्पर्म काउंट को बढ़ाता है। जब पेशेंट पूरी तरह से इंपोटेंसी पेशेंट्स को आ जाती है, आपने देखा होगा बहुत सारे पेशेंट्स अल्कोहल का सेवन करते हैं, बहुत सारे पेशेंट्स सिगरेट का सेवन करते हैं, जिसके कारण धीरे धीरे करके उन्हें इंपोटेंसी आ जाती है, नपुंसकता की वह शिकार हो जाते हैं। तो कैलेडियम और डेमियाना उनके, उनके लिए रामबाण की तरह काम करती है। डेमियाना मदर टिंचर फॉर्म में आती है। मदर टिंचर फॉर्म में इस मेडिसिन का सेवन किया जाता है। यह टेस्टोस्टेरोन लेवल को बढ़ाने के लिए भी इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। शुक्राणुओं को भी बढ़ाने के लिए डेमियाना मदर टिंचर का यूज किया जाता है। इसका सेवन हमें एक कप पानी में पंद्रह बूंद सुबह, पंद्रह बूंद दोपहर में, पंद्रह बूंद रात में यूज करना है। एग्नस कास्टस के साथ मिलाकर हम इस मेडिसिन का सेवन कर सकते हैं, पर जो हमने एसिड फॉस की हमको आपने को जो हमने जानकारी दी है उसके साथ इस मेडिसिन का सेवन नहीं करना है, इस बात का हमें विशेष ध्यान रखना है। इसका यूज हम रेगुलर चालीस से पचास से साठ दिन तक इस मेडिसिन का मदर टिंचर फॉर्म में हम सेवन कर सकते हैं। दो से तीन महीने तक मदर टिंचर का सेवन किया जाता है। पोटेंसी के फॉर्म में डेमियाना का यूज नहीं करना है, इस बात का हमें विशेष ध्यान रखना है। नेक्स्ट मेडिसिन आती है दोस्तों, बहुत ही इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन है, जिसका नाम है दोस्तों न्यूफर ल्यूटियम। नाम शायद आप जानते ही होंगे। न्यूफर ल्यूटियम मदर टिंचर वहां पे यूज की जाती है जब पेशेंट्स को पूरी तरह से इरेक्शन चले ही जाते हैं, कोई भी इरेक्शन नहीं आते हैं। पेशेंट्स चेष्टा करने के बाद भी कुछ भी पेशेंट्स का नहीं हो पाता है, पूरी तरह से इंपोटेंसी पेशेंट्स को आ जाती है, पेनिस पूरी तरह से शिथिल हो जाता है, तो उसमें न्यूफर ल्यूटियम मेडिसिन का यूज किया जाता है। आपने देखा होगा जवानी में बच्चे बहुत ही ज्यादा गलत, अ, संगति में चले जाते हैं, गलत आदतों का शिकार हो जाते हैं, जिसके कारण इंपोटेंसी पेशेंट्स को आ जाती है, तो उसमें न्यूफर ल्यूटियम मेडिसिन का यूज किया जाता है। न्यूफर ल्यूटियम हमेशा मदर टिंचर फॉर्म में आपको सेवन करना है। इस मेडिसिन का सेवन एक कप पानी में बीस बूंद सुबह, बीस बूंद दोपहर में, बीस बूंद रात में कंटिन्यू चार से पांच महीने तक पेशेंट्स को यदि दिया जाए तो पेशेंट की जो वीकनेस होती है, जो कमजोरी होती है, वह धीरे धीरे करके पूरी तरह से ठीक हो जाती है। बहुत ही अच्छी और बहुत ही इफेक्टिव यह न्यूफर ल्यूटियम मेडिसिन है। नेक्स्ट मेडिसिन आती है दोस्तों लाइकोपोडियम। लाइकोपोडियम शायद आपने नाम सुना ही होगा। लाइकोपोडियम उस केस में बहुत ही अच्छा काम करती है जिन पेशेंटों को इंपोटेंसी आ गई है, जिन पेशेंटों ने बहुत ज्यादा मास्टरबेशन किया है और जिन पेशेंट्स की एज काफी हो चुकी है, फोर्टी प्लस जिनकी एज हो चुकी है, तो उसमें लाइकोपोडियम का यूज किया जाता है।
जब पेशेंट को यदि प्रोस्टेट की भी प्रॉब्लम हो जाती है और प्रोस्टेट के कारण वह धीरे धीरे करके उनके इरेक्शन आने बंद हो जाते हैं, सेक्सुअल वीकनेस के वहां शिकार हो जाते हैं, तो लाइकोपोडियम उसमें यूज की जाती है। लाइकोपोडियम के ऊपर मेरा पर्सनली वीडियो है और जितनी भी मेडिसिन मैंने आपको यहाँ पे डिटेल्स में बताई है, यदि उसकी जानकारी या पूरी तरह से चाहते हैं तो उसके ऊपर मेरे पर्सनली वीडियो है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स के नीचे पूरी मैं लिंक दे देता हूँ, पूरे वीडियो आप देख सकते हैं। लाइकोपोडियम का सेवन किस तरह से आपको करना है? लाइकोपोडियम का सेवन आपको 200 पोटेंसी में रेगुलर 25 डेज तक करना है। चार बूंद सीधी डायरेक्ट टंग डोज में दिन में एक ही बार इस मेडिसिन का सेवन करना है और 25 दिन के बाद इस मेडिसिन को आपको बंद कर देना है। आपकी जो कंप्लेंस है वह धीरे धीरे करके पूरी तरह से 25 डेज के अंदर ही ठीक हो जाएगी। आपको मेडिसिन आगे यूज करने की आवश्यकता नहीं होगी। नेक्स्ट आता है दोस्तों, मैं जाते जाते आपको यहाँ एक मदर टिंचर मैं बताने जा रहा हूं जिसका काफी मात्रा में यूज किया जाता है, जिसका नाम है दोस्तों अश्वगंधा। अश्वगंधा का यूज आपको मदर टिंचर फॉर्म में करना है। एक कप पानी में 20 बूंद सुबह, 20 बूंद दोपहर में, 20 बूंद रात में इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। चाहे मेंटल वीकनेस हो, चाहे सेक्सुअल वीकनेस हो, किसी भी प्रकार की कमजोरी में इस मदर टिंचर का यूज किया जाता है। इस मेडिसिन का सेवन कम से कम आपको चार से पांच महीने तक अश्वगंधा का यदि आप यूज करते हैं तो सारी कंप्लेंट्स आपकी पूरी तरह से ठीक हो जाती है।
आशा करता हूं दोस्तों यह वीडियो आपको अच्छा लगा है। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर लाइक करें, रेड कलर की बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन की घंटी को जरूर प्रेस करें ताकि सभी लेटेस्ट मेडिसिन की अपडेट सबसे पहले आपको मिल सके। दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।